Archana's Veg Pakshala में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आम और लसोड़े का अचार बनाने जा रही हूँ। ये सालों साल टिक जाता है, ख़राब नहीं होता है। लसोड़े जिसे लेसवे और गोंदे भी कहते हैं, तो ये बहुत हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छे होते हैं। गर्मियों के मौसम में अक्सर लसोड़े आते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं इसका स्वादिष्ट अचार। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और ये साल भर तक ख़राब नहीं होता है। तो चलिए हम शुरू करते हैं इसे बनाना। हमने अंदाज से 40-45 लसोड़े लिए हैं और एक कैरी ली है। सभी लसोड़े को हमने अच्छी तरह से धो के सुखा लिया है और एक ऐसी बड़ी सी कच्ची कैरी ली हुई है। तो कैरी को काट के देखा है हमने, अंदर से सफ़ेद रहनी चाहिए। और इन सभी लसोड़े के ऊपर की जो कैप होती है इसे हम चाकू से अलग कर लेंगे और या फिर ये हाथ से भी आराम से अलग हो जाती है। सभी लसोड़े के कैप को हटा लेंगे। हमें सब लसोड़े के कैप निकालने के बाद में पत्थर से इस तरह से लसोड़े को थोड़ा सा मारना है और फिर इसके अंदर से बीज निकाल लेंगे। बीज बहुत ज़्यादा चिकना होता है, अंदर से बहुत ये गोंद के जैसे होता है। तो किसी चाकू की मदद से हम इस तरह से निकाल के और दो टुकड़े कर लेंगे लसोड़े के और अलग बर्तन में रख देंगे। तो सब लसोड़े के हम पहले कैप निकाल लेंगे क्योंकि हाथ चिकने हो जाते हैं, इसलिए पहले सबके कैप निकाल लेंगे और उसके बाद एक एक लसोड़े को लेंगे और किसी भी पत्थर से या किसी भी हैवी चीज़ से हम ऊपर से थोड़ा सा ऐसे इसको ठोकेंगे और अंदर से बीज आराम से निकल जाएगा इसका। सभी लसोड़े को हमने बीज निकाल के अलग रख दिया है और अब हम आम लेंगे। आम को अच्छी तरह से धो के हमने कपड़े से पोंछ लिया था, ये पूरी तरह से सूख गया है। तो अब हम इसके टुकड़े करेंगे। तो आम आम का अचार यदि हमें बनाना रहता है लसोड़े के साथ में तो इस तरीके का आम लेना है जिसकी की गुठली छोटी रहती है और अंदर का गूदा ज़्यादा रहता है। तो इसी तरह का ये आम हमने लिया हुआ है और इसके हम चौकोर चौकोर सबके टुकड़े कर लेंगे। अब आम के टुकड़ों को हम कटे हुए लसोड़े के अंदर मिला देंगे और दोनों को मिलाने के बाद में अब हम इसमें मसाला डालेंगे। तो पहले हमने इसमें नमक डाला है। नमक हम ज़्यादा डालते हैं इसमें, नमक ज़्यादा डालने से अचार ख़राब नहीं होता है। अब इसमें हमने हल्दी पाउडर डाला है एक छोटी चम्मच। अब दो चम्मच भर के हम इसमें अचार का तैयार मसाला डालेंगे। तो इसमें हमने रेडीमेड मसाला लिया हुआ है, आप चाहे तो इसमें घर का मसाला भी यूज़ कर सकते हैं। और ये डाल के हम अच्छी तरह से मिला लेते हैं।
अब एक अलग बर्तन लेंगे और उसमें हम चार चम्मच भरकर तेल डालेंगे। जब तेल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा तो उसके अंदर सबसे पहले हम हींग डालेंगे। तो हींग डालने के बाद में हम इसके अंदर एक छोटी चम्मच दाना मेथी डालेंगे। दाना मेथी के बाद में इसमें हम एक बड़ी चम्मच भर के सौंफ डालेंगे। सौंफ डालने के बाद में एक आधी चम्मच के आसपास हमें कलौंजी डालनी है और जब सौंफ का कलर चेंज हो जाएगा तो फिर हम इसे उतार लेंगे गैस से। इसमें कोई भी तेल डाल सकते हैं, इसमें मैंने सरसों का तेल नहीं लिया हुआ है। गैस ऑलरेडी हमने बंद कर दी है। अब इसको हम अचार के ऊपर डाल देंगे, जो हमने मसाले डाल के रखे हैं उनके ऊपर। अब हम इसमें डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमने गरम तेल में राई इसलिए नहीं डाली थी क्योंकि हमने जो तैयार मसाला लिया हुआ था उसके अंदर राई ऑलरेडी थी, इसलिए हमने तेल में राई नहीं डाली। अब इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे और मिलाने के बाद में ठंडा होने देंगे। जब ये पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा तब हम इसको कांच की साफ सूखी बर्तन में या किसी बॉटल में भरकर रख देंगे। हमने अचार को कांच के बर्तन में भरकर रख दिया है। अचार चार पाँच दिन बाद खाने लायक हो जाता है। इसे दबाकर ढक्कन लगाकर हम चार पाँच दिन के लिए रख देंगे। आप चाहे तो धूप में रख दीजिए, वैसे धूप में ना भी रखेंगे तो भी चार पाँच दिन में ये खाने लायक हो जाता है और ये अचार बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इस तरह से आप भी ज़रूर बनाइए और मेरे चैनल को यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। Thank you.